विवाह महोत्सव का आनंद आपने लिया और बहुत सुंदर विवाह तो होना ही चाहिए, विवाह जीवन का अनिवार्य अंग है, परंतु विवाह अज्ञान भाव के लिए नहीं, विवाह ज्ञान भाव में होना चाहिए। विवाह को केवल मौज मस्ती का विहार का केंद्र न माना जाए, विवाह परमार्थ व्यवहार का केंद्र है। हमारे ऋषियों ने विवाह को संस्था कहा है, सिद्धांत संस्था का नाम है विवाह। हम बड़े हो गए, हम समझने लगे, हम समझदार हो गए, हमारा अहंकार मरा, हमारा काम क्रोध मद मोह लोभ मत्सर सब विवाह संस्था में आने पर अपने आप धीरे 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 समन को प्राप्त हो जाता है। बहुत ही क्रोधी दूल्हा हो, ब्याह कर दो, 3 साल के अंदर पानी भरेगा। क्यों? वो थोड़ा करेगा, अर्धांगिनी उससे जबर करेगी, फिर पंचायत होगी, पहले मोहल्ले वाले, फिर रिश्तेदार, फिर कचहरी, सब ठीक हो जाता है। केवल एक किसी ने कहा महाराज मेरा ब्याह हो गया, क्या करना चाहिए? बोले अब तू कुछ न कर, अपने आप सब लोग करा देंगे तेरा, कुछ करो ही नहीं। विवाह है केवल विनोद नहीं है, विवाह संसार के व्यवहार का निर्वाह है। आदमी व्यवस्थित हो जाता है, परमार्थ और धर्म दोनों में अवस्थित हो जाता है, चिंता मुक्त हो जाता है। विवाह के बाद मनुष्य 100 समस्याओं से एकदम मुक्त हो जाता है, Bhajan में लगा रहता है, भगवान में रमा रहता है। हाँ, सतपथ पे चलता है वो। थोड़ा भी झटका इधर उधर तो घर में सटका चलता है, ठीक है, हो जाता है। हाँ, इतनी अच्छी संस्था है ये, क्या क्या लोगों ने परिभाषित कर रखा है। अरे अयोध्या कांड के प्रारंभ की कथा में श्री चक्रवर्ती महाराज अपने चारों पुत्रों को योग्य मानते हुए और ज्येष्ठ पुत्र राम को राजसभा संचालन के योग्य समझते हुए उनके युवराज पद पर अभिषेक का निर्णय लेते हैं।
गुरुदेव भगवान श्री वशिष्ठ नारायण के शरण में पहुंचे। भगवान वशिष्ठ देव से निवेदन करते हैं, प्रभु राम जी सब प्रकार से योग्य हो गए हैं, जैसे आप वैसे सभी देव लोग उनकी प्रशंसा करते हैं। देव बोले तो ब्राह्मण देवता। प्रभु आप उचित समय समझते तो उनका अभिषेक होता। गुरुदेव ने कहा, राजन, जिससे विमुख होकर जीव को पछतावा होता है, जिसके Bhajan बिना हृदय का ताप शमन को नहीं प्राप्त होता है, वही जगदीश अनंतानंत परमात्मा अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक आद्यांतहीन अचिंत अद्भुत अखिलेश्वर प्रभु आपके पुत्र होकर आ गए हैं। मुहूर्त का क्या विचार करना। बेगी
विलंब
विलंब न करिय नृप, साजिय सबोई,
समा
सुदिन सुमंगल तब जब राम हो जुब। गुरुदेव ने क्या कहा? बेगी, शीघ्रता करिए, विलंब न करिए। शुभस्य शीघ्रम, शुभ काम में विलंब नहीं करना चाहिए, नहीं तो फिर देर हो जाती है। कोई भी मंगल कार्य करना हो तो कर डालिए, सब होता रहेगा। दो कार्य है, किसी से झगड़ा करना हो तो कहिए कल करेंगे, और सत्कर्म करना हो तो तुरंत निकलिए घर से बाहर, करके आइए। दोनों में कारण क्या है? कहीं मन न बदल जाए। झगड़ा करना हो आप रजाई लेकर सो जाइए, ऐसी चला करके, सवेरे मन बदल जाएगा, झंझट समाप्त हो जाएगी। सत्कर्म करना हो आपने रजाई ओढ़ा तो अगले दिन मन बदल जाएगा। अरे रात को सोचा था, आवश्यक थोड़ी है कि अब तक बना रहेगा, चलो फिर देखेंगे, मन बदल जाएगा। तो झंझट और तनाव को मन बदलने के लिए रात पर नहीं प्रातः काल पर छोड़ा जाए। सत्कर्मों को आज ही कर लिया जाए, कल तो देर हो जाएगी। यही बात रात पर रचना बन गई। गुरुदेव ने क्या कहा? बेग विलंब न करिय नृप, बेगी साजिय
साजे सबोई समा
सुदिन सुमंगल तब।
तब ही
राम हो।
जुबरा।
सत्कर्म तुरंत करिए, दान तुरंत करिए, पुण्य तुरंत करिए, अखंड पारायण तुरंत करिए, गंगा स्नान तुरंत करिए, तीर्थ यात्रा तुरंत करिए। बस 5 साल की बात है, हम भी सर्वकाल Bhajan करेंगे। नहीं करेंगे आप, घर का कोना गिरेगा उसको बनवाने में 10 साल लगेगा, पड़ोसी मुकदमा करेगा। शरीर जब तक फिट है जो करना है करते रहिए, ये तो सब लगा रहेगा, ये जगत है, लगा रहेगा, आना किसी का।
जाना।
अरे साहब देखिए, हमारे परम श्रद्धेय मास्टर नथा सिंह जी कहते हैं, थोड़ा।